हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है मनीषा। स्वागत है आपका cartdue kitchen में। आज हम बनाने जा रहे हैं malai ke paranthe. ये बहुत ही स्वादिष्ट और सॉफ्ट बनते हैं। इसके लिए मैंने लिया है आधा cup आटा और आधा cup ही मैंने malai ली है। साथ में हम डालेंगे नमक और Ajwain और हम घी से इस पराठों को सेकेंगे। ये parathe मैं घी में बना रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। इसके लिए सबसे पहले मिक्सिंग बाउल में हम डालेंगे आटा। इसमें थोड़ा सा नमक मिलाएंगे स्वाद के अनुसार। थोड़ी सी Ajwain लेंगे, Ajwain को हाथ से रगड़ के डालेंगे। इससे खुशबू और स्वाद दोनों ही बहुत अच्छे आते हैं। इसको मिक्स करेंगे हम और अब इसमें थोड़ी-थोड़ी करके malai ऐड करते जाएंगे। इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे हम। ये पूरा आटा malai से ही तैयार होगा। आधे cup आटे में आधे cup ही हमारा malai लगा है। ये देखिए malai पूरा लग गया है। ये हमारा आटा गूंद के तैयार हो गया है। बस इसको हम छोड़ देंगे और पाँच मिनट बाद इसके हम paranthe बनाएंगे। पाँच मिनट हो गए हैं, आटा हमारा सेट हो गया है। इसको एक बार थोड़ा सा मसलेंगे। अब इसके हम पेड़े बनाएंगे और पराठा तैयार करेंगे। ये पेड़ा हमारा तैयार हो गया है। अब इसको आटे में अच्छे से दोनों साइड से लगाकर थोड़ा सा आटा डस्ट करेंगे यहाँ पर हम प्लेटफॉर्म पे और parathe जैसी थिकनेस का मोटा बेलेंगे। ये पराठा हमने बेल लिया है। इतनी मोटी थिकनेस का ये रहेगा, parathe जैसा मोटा। ये साइड्स में आप कट्स देख रहे हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ये malai का है तो ये थोड़ा सा टूटेगा। अब हम तवा गरम करके इसको सेकेंगे। तवा गरम हो गया है, अब हम इसके ऊपर पराठा सेकेंगे। मीडियम फ्लेम पे हमें इसको सेकना है। पराठा नीचे से थोड़ा थोड़ा सिक गया है, ये ऊपर बबल्स आने लग गए हैं इसमें। अब हम इसको टर्न करेंगे। ये देखिए, इसी तरह से हम मीडियम फ्लेम पे इसको नीचे से भी थोड़ा सा सेकेंगे। उसके बाद हम इसको घी लगाएंगे। जैसे कि मैंने पहले ही बोला था, आज हम इसको घी में बनाएंगे। अब हम इसके ऊपर घी लगाएंगे।
इसको टर्न कर लिया है। नीचे से थोड़ा सिकने के बाद इस वाली साइड पे भी हम इस पे घी लगाएंगे। अच्छे से इसको दोनों साइड से सेकेंगे गोल्डन और क्रिस्प होने तक। इस साइड भी मैंने घी लगा दिया है। ये देखिए बहुत ही अच्छा सेका है। ये दोनों साइड से बहुत ही अच्छा सेक गया है। थोड़ा सा इस पे घी लगा के मैं इसको उतार लेती हूँ प्लेट में। इसी तरह से मैं अपना दोनों तैयार कर लूंगी। ये पराठे हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट बने हैं। इनको आप घर में बड़े बुजुर्गों को खिलाइए क्योंकि ये चबाने में बहुत ही नरम है। बस बनाते समय इस बात का ध्यान रखिएगा, जब हम इसको टर्न करते हैं तो बहुत ही सॉफ्टली करना पड़ेगा, नहीं तो ये टूट जाते हैं क्योंकि ये मलाई के हैं। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करिए। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.